हेलो बच्चों, राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2025-26 में जिन बच्चों ने आवेदन किया है उनके लिए ये एक जानकारी है कि इस बार का जो उत्तर पत्रक होगा उसमें OMR sheet दी जाएगी और OMR sheet जो दी जाएगी उसका प्रारूप कुछ इस तरीके से है जो यहाँ आपको दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ आपको सबसे पहले केंद्र का नाम, उसके बाद अभ्यर्थी अपना नाम लिखेंगे, फिर पिता का नाम लिखेंगे। पहले पेज पर बच्चों को केवल इतनी ही जानकारी भरनी होगी, उसके बाद उसके बैक साइड में बाकी जानकारियों को भरना होगा। आइए उसे भी समझते हैं। बैक साइड में बच्चे अपना रोल नंबर इन खानों में भरेंगे। सबसे पहले जो आपको क्रमांक वन दिखाई पड़ रहा है तो इसमें रोल नंबर भरेंगे और सही अंक के सामने का गोला काला करेंगे। इसी तरह से सेक्स में बच्चा लड़का है तो मेल एम लिखेगा और वन को कलर करेगा, फीमेल है तो एफ लिखेंगे और टू को कलर करेंगे। फिर थर्ड में किस एरिया से आते हैं, रूरल या अर्बन, यानी कि ग्रामीण है तो टू को कलर करेंगे और बॉक्स में रूरल या ग्रामीण लिखेंगे। और बच्चे यदि शहरी एरिया के हैं तो रेक्टेंगल में अर्बन लिखेंगे और वन को कलर करेंगे, या फिर हिंदी में शहरी भी वहाँ लिख करके वन को कलर कर सकते हैं। फिर कास्ट आपको भरनी है। कास्ट में जनरल वाले बच्चे जनरल लिखेंगे और वन के सर्कल को काला करेंगे। एससी है तो एससी लिखेंगे रेक्टेंगल में और टू को काला करेंगे। इसी तरह से एसटी बच्चे बॉक्स में एसटी लिखेंगे और थ्री वाले गोले को काला करेंगे। जो बच्चे ओबीसी कास्ट के होंगे वहाँ रेक्टेंगल में ओबीसी लिखेंगे और फोर वाले सर्कल को काला करेंगे। इसके बाद यदि बच्चे चुनौतीग्रस्त हैं यानी दिव्यांग बच्चे हैं तो किस कैटेगरी में दिव्यांग हैं उनके सामने नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। तो जिस कैटेगरी में है बच्चे, हेयरिंग है या ब्लाइंड है तो ऊपर वो चीज़ लिखेंगे और उसी के सामने का जो अंक है उसे आप काला करते जाएंगे। इसके बाद आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के नब्बे तक के लिए एक सेट बनाया गया है जो आपकी मैट परीक्षा के लिए है, यानी जनरल मेंटल एबिलिटी टेस्ट जो आपकी तार्किक अभियोग्यता से संबंधित होगा। उसमें आपके एक से नब्बे तक की संख्याओं के प्रश्नों के आगे विकल्प एक, दो, तीन, चार लिखे गए हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, नीले या काले बॉल पेन से इन्हें आपको सर्कल को भरना है। जो भी ऑप्शन सही होगा, जैसे आपको प्रश्न एक में ऑप्शन दो सही लग रहा है तो जिस सर्कल में दो लिखा हुआ है उसे आप पूरी तरह से फिल कर देंगे। इसी प्रकार से सभी नब्बे प्रश्नों को आपको फिल कर लेना है। दूसरा भाग जो दिखाई पड़ रहा है वो आपकी सैट परीक्षा के लिए है, जो आपकी विषयगत परीक्षाएं हैं जिसमें आपके विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और गणित के प्रश्न पत्र आएंगे। तो उसके लिए प्रश्न संख्या 91 से 180 तक के इसमें संख्याएँ दी जाएंगी और उसमें भी उसी प्रकार से विकल्पों को आपको भरना है। सही विकल्प के वाले गोले को आपको भर करके इसे कंप्लीट करना है। सभी गोले काले कर लेने के बाद या नीले कर लेने के बाद नीचे आपको तीन रेक्टेंगल दिखाई पड़ रहे हैं। पहले रेक्टेंगल में, पहले आयत में बच्चे को अपना हस्ताक्षर करना है। तो हस्ताक्षर आप वही करेंगे जो आपके एडमिट कार्ड में होगा या फिर आप आ, को यहाँ वेरिफिकेशन के लिए जो पत्रक देंगे उसमें जैसा सिग्नेचर होगा वैसा ही सिग्नेचर आप यहाँ करेंगे। दूसरे में सिग्नेचर ऑफ इन्विजिलेटर है, यानी जो कक्ष निरीक्षक होंगे वो यहाँ पर साइन करेंगे। और तीसरे बॉक्स में जो है केंद्र की मोहर, यानी जहाँ जिस सेंटर पे आप परीक्षा दे रहे हैं वहाँ के केंद्र की मोहर वहाँ पर लगेगी। तो इस तरह से बच्चों इस बार की जो सीट थी उत्तर पत्रक है उसमें कुछ परिवर्तन आपको दिखाई पड़ रहे हैं जो हमने बताया। तो इसी प्रकार से कुछ आपको उत्तर पत्रक मिलेगा और इसी तरह से आपको भरने होंगे। OMR sheet भरते समय विशेष ध्यान यह देना है कि आप किसी भी उत्तर के लिए दो गोले काले नहीं कर सकते हैं। दो गोले काले करने पर उसको अंक नहीं दिए जाएंगे। आप केवल एक ही गोला काला करेंगे हर प्रश्न के उत्तर के लिए। इस OMR sheet को बहुत ही सावधानी से भरना होगा बच्चों, क्योंकि अगर एक भी अंक या एक भी गोला आपने गलत कर दिया तो उसके मार्क्स आपको नहीं मिल पाएंगे। और यदि कोई प्रश्न परीक्षा में नहीं आता है तो भी आप उस प्रश्न को छोड़े नहीं, कोई ना कोई गोला आप काला कर दें जिससे कि हो सकता है वह सही हो जाए और उसके आपको पॉजिटिव मार्क्स मिलेंगे। किसी भी गलत उत्तर के लिए निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए कोशिश ये करें कि एक से लेकर के 180 तक सभी प्रश्नों के उत्तर कुछ न कुछ उत्तर आप जरूर दें, किसी प्रश्न को अधूरा ना छोड़ें। सभी बच्चों को परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।